हाई फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। So today we are going to make बैंगन के पकोड़े। सो फ्रेंड्स इस recepie को आप एक बार ज़रूर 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 ट्राई कीजिएगा। ये जो पकोड़े हैं ना बैंगन के, वो आलू के, पनीर के और गोभी के पकौड़ों से भी ज़्यादा testy लगते हैं। तो चलो अब बनाते हैं बैंगन के पकोड़े।
भी मम्मी ने एक बैंगन ले लिया है। अब मम्मी इसको टू पीसेस में डिवाइड कर रही है। और जो इसके पीसेस होंगे ना, उनको आपको एकदम पतला पतला रखना है। आप इसकी शेप तो कोई भी दे सकते हैं, लेकिन आपको उनकी जो उनको जो साइज़ है ना, उनको आपने पतला रखना है, जैसे मम्मी कर रही है। वैसे ही आपको पतले पतले सारे के सारे पीस काटने हैं।
तो अभी हम इसके ऊपर सारे के सारे spiciys लगाएँगे। तो सबसे पहले हम हम बैंगन के ऊपर डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, नमक, गरम मसाला और कस्तूरी मेथी। सो फ्रेंड्स अभी हम सारे के सारे मसालों को बैंगन के ऊपर अच्छे से लगा लेंगे और आप ध्यान रखिएगा, जितने भी मसाले हैं ना, वो इसके कोने कोने तक जाने चाहिए, वरना फ्लेवर नहीं आएगा। सो फ्रेंड्स अब हम बनाते हैं इसकी कोटिंग के लिए बैटर, जिससे कि जिसके लिए हमने ले लिया है वन बाउल बेसन और इसको हम पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको हमको एक ही डायरेक्शन में बीट करते रहना है, जिससे कि इसके अंदर लम्स ना आए, जैसे मम्मी कर रही है। अभी हम डालेंगे बैटर के अंदर साल्ट, धनिया और सोडा और फिर हम इनको मिक्स कर लेंगे, जैसे कि मम्मी कर रही है एक ही डायरेक्शन में। आप देख सकते हैं बैटर कितना फुला फुला हो गया है और कितना अच्छा भी लग रहा है। तो मम्मी इसके अंदर सोडा डालना भूल गई थी, तो मम्मी आप डालेंगे इसके अंदर सोडा और फिर मम्मी इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगी एक डायरेक्शन में, जिससे कि इसके अंदर लम्स ना आए। अब जो हमने बैंगन तैयार किए थे ना, अभी हमें उसको जो इसका बैटर है उससे कोट कर लेना है। सारे के सारे जितना भी बैंगन है उनको कोट करने के बाद हम कर देंगे इनको फ्राई। इनको डीप फ्राई करना है और मंदी आंच पे करना है। और ध्यान रहे कि जो हमारे पकोड़े हैं वो बिल्कुल भी ना जले, वरना फ्लेवर अच्छा नहीं आएगा।
आप देख सकते हैं हमारे पकोड़े गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं तो मतलब है हमारे पकोड़े तैयार तैयार हो चुके हैं। तो अभी हम इनको ले लेंगे एक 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 कंटेनर में। जो हमारे पकोड़े हैं ना, वो बाहर से क्रंची और अंदर से सॉफ्ट है और फ्लेवरफुल भी। तो फ्रेंड्स, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना अगर आपने अभी तक नहीं करा है। और अगर आपको हमारी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे को लाइक भी कर देना। और इस recepie को एक बार ज़रूर ट्राई करना। फ्रेंड्स, आप, आपको ना इस वीडियो को शेयर भी करना है और आप इसके ऊपर चाट मसाला डाल के इसका सर्व कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बैंगन के पकोड़े कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं और क्रंची भी। Thanks for watching. Bye bye.